भारत में कोरोना वाइरस संक्रमन के बढ़ते मामलों के बीच सबकी निगाहें वैक्सीन पर टिकी हुई है कई भारतिय कमपनियां कोरोना की वैक्सीन तयार करने में लगी हुई है भारत में कोरोना वैक्सीन की तैयारियों का जायजा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी खुद लेंगे PM मोधी शनिवार 28 नवंबर को कोरोना वैक्सीन की तैयारियों का जायजा लेने के लिए पुने, हाइदरबाद और एहमदबाद जाएंगे प्रधानमंत्री मोधी के इस दौरे की आधिकारिक पुष्टी पी-म द्वारा की जा चुकी है प्रधानमंत्री मोधी कर पुने में सीरम इंस्टिट्यूट ओफ इंडिया का दौरा करेंगे इसके साथ ही वह हाइदराबाद जाएंगे जहां भारत बायोटेक का ओफिस है जो इंडियन काउंसिल ओफ मेडिकल रिसच आईसी एमार के साथ मिलकर को वैक्सीन नाम से स्वदेशी कोरोना वैक्सीन तयार की है पुने और हाइदराबाद के बाद पी-म अहमदाबाद जा सकते हैं हमदाबाद में जाइड स्कैडिला की फैसिलिटी है जिसने जिकवडी नाम से वैक्सीन बनाई है जो दूसरे फेज के ट्रायल में है जिसका जायजा प्रधानमंतरी मोधी लेंगे प्रधानमंतरी कार्याले की ओर से जारी किये गए बयान में कहा गया है कि भारत सी OVID-19 के खिलाफ लड़ाई के निरनायक चरण में प्रवेश कर चुका है PMO ने कहा कि इसी को देखते हुए PM नरेंद्र मोधी इन फैसिलिटीज में जाएंगे और वैग्यानिकों के साथ चर्चा करेंगे जिससे उन्हें अपने नाग्रिकों को टीका करण करने के लिए भारत के प्रयासों की तैयारियों, चुनोतियों और रोड मैप का पहला दृ योजना तयार कर ली है, एस्ट्राजेनिका से बल्क में वैक्सीन लेने की तयारी है